आज की और इस समय की सबसे बड़ी खबर और सबसे शुब खबर ये है कि भारा सरकार यूकरेन के सुमी शहर में फसे सभी च्छात्रों को निकालने में काम्याब हो गई है और इन चात्रों को बारा बसों में पुलतावा शहर ले जाये गया है जो मध्य यूक्रेन में स्थित एक दूसरा शहर है इन बसों में भारते दूतावास के अधिकारी थे और अंतराश्ट्रे संस्था रेड क्रॉस के लोग भी हैं आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे युद्ध शेतर के बीच से बारा सरकार अपने चात्रों को सुरक्षित बाहर निकालने में काम्याब रही और इस दौरान वहां पर मौझूद रश्या के सैनिकों ने कोई गोली बारी नहीं की और इन बसों को एक सेफ पैसेज दे दिया गया यानि एक सुरक्षित रास्ता इन बसों को दिया गया और ये भारत की एक बहुत बड़ी कूट नितिक सफलता है और प्रदार मंतरी नरेंदर मोधी ने राश्पती पुतिन और राश्पती जेलन्सकी से अपनी हर बाचीत में वहां पर फसे हुए भारतियों की सुरक्षित का मुद्दा उठाया था और उनसे बार-बार ये कहा था कि उन दोनों देशों की सेनाएं भारत के नागरिकों को वहां से जल्द से जल्द सुरक्षित बाहर निकलने में मदद करें और ये आज हो गया 12 सरकार ने आज 17 और देशों के नागरिकों को भी सुमी से इवैक्यूट किया है और इन 17 देशों में नेपाल, पाकिस्तान, बांगला देश और तुनिश्या जैसे देश भी शामिल है आज ये छात्र और इनके परिवार बेशक दूसरे देशों में रहते हैं लेकिन ये सब भारत को दिल से दुआएं दे रहे होंगे लेकिन बड़ा सवाली है कि ऑपरेशन गंगा के तहत यूक्रेन से भारत लोटे हमारे हजारों चातर भी क्या अपनी सरकार को दिल से थैंक्यू कह रहे हैं और आज हम इसी बात का विशेशन करेंगे ये बात हमें बहुत चुब रही है आपको पहले से हम बता दें बहुत सारे लोगों को आज हमारी ये बात बुरी लग सकती है बहुत सारे लोगों को ये बात चुब सकती है क्योंकि ये एक कड़वी बात है और हमारे देश में लोग कड़वी बातें करना नहीं चाहते हैं क्योंकि कड़वी बातों में T.R.P. नहीं मिलती हैं हमारे देश में लोग वही बातें करना चाहते हैं जो जनता सुनना चाहती है तो आपको पहले ही बता दें ये वो बात है जो शायद कुछ लोग ना सुनना चाहते हूं लेकिन सच तब भी सच ही रहेगा क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा बिजनस क्या है दुनिया का सबसे बड़ा बिजनस है युद्ध का बिजनस दुनिया में जब भी कहीं युद्ध होता है तो हजारों और लाखों परिवार बरबाद होते हैं खतम हो जाते हैं दुख पीड़ा आपको दिखाई देती है लेकिन इसके साथ ही करोडों लोग आबाद भी हो जाते हैं करोडों लोग पैसा भी कमाते हैं यानि वो युद्ध के व्यापार से पैसा कमाते हैं जिस भी देश में युद्ध होता है वो देश दुनिया का सबसे बड़ा बाजार बन जाता है दुनिया की बड़ी-बड़ी कमपनिया उस देश में हाथ्यार बेचती हैं तेल बेचती हैं, बिजली बेचती हैं, पानी बेचती हैं, और फिर युद्ध शेत्र में जो नुकसान होता है, उसके पुनर निर्मान के नाम पर हजारों करोड रुपे कमाई जाते हैं। और मीडिया के लिए भी युद्ध अपनी टियारपी बढ़ाने का, अपनी लोक्तियता बढ़ाने का, अपनी वियोर्शिप बढ़ाने का एक बहुत बड़ा अवसर होता है, युद्ध चाहे कहीं कभी हुआ हो। यानि जो युद्ध है, ये एक बिजनस मॉडल बन गया था। दुनिया भर के लोगों को टीवी पर युद्ध की तस्वीरें देखना बहुत अच्छा लगता है। और पूरी दुनिया में हिंसा की तस्वीरें सबसे ज्यादा ध्यान आकरिश्ट करने का सबसे असरदार मा ध्यान जाती है। इसलिए जब भी दुनिया में कहीं कोई आतंकवादी हमला होता है, कोई बॉम ब्लास्ट होता है या जब दो देशों के बीच कोई युद्ध होता है तो न्यूज चैनल्स की विवर्शिप अचानक से बहुत बढ़ जाती है। यानि मीडिया के लिए भी ये एक बाजार है। आईसाइस के आतंकवादी उन्हें इस ट्रेंड को बहुत पहले ही पहचान लिया था और इसलिए उन्होंने अपने कैदियों के सिरकलम करने के वीडियो बना कर फिर उन्हें जारी करना शुरू कर दिया था और इन वीडियोज को दुनिया भर में से टकराते हुए देखा तो वो हैरान हो गई क्योंकि उन्होंने ऐसा सब देखा नहीं था और दुनिया भर की मीडिया कंपनियों ने इन तस्वीरों को जम कर बेचा इसलिए इस बार जो इस बार का यूक्रेन और रश्या युद्ध है ये भी मीडिया के बाजार में जबरद तरीके से बिक रहा है और आज चाहे पूरी दुनिया की आप बात कर लीजे या अपने देश भारत की बात कर लीजे सबसे ज्यादा जो वीवर्शिप है वो इसी युद्ध की है और ऐसा लगता है जो आकड़े बताते हैं वो ये कि हमारे देश के लोग भी ये बम, बारू धमाके, हत्यारों का चलना, क्रैश होना, हेलिकॉप्टर, हवाई जहाज ये सब देखना चाहते हैं लोगों को मरते हुए देखना चाहते हैं उसकी बड़ी जबर्दस वीवर्शिप है तो ये बात तो है व्यापार की ये सब कुछ एक व्यापार है जो लोग इसे कर रहे ह उनके लिए भी एक व्यापार है और मीडिया के लिए भी ये एक व्यापार बन जाता है लेकिन यही युध किसी भी देश के लोगों के असली चरित्र को भी दुनिया के सामने उजागर करता है युद्ध की इनी परिस्तितियों से पता चलता है कि कौन सा देश कितना बहादूर है किस देश के लोग कितने बहादूर है कितने कायर है क्योंकि मुश्किल घड़ी में ही इनसान के असली चरित्र की और उसके धहरे की परिक्षा होती है जैसे इस बार के युद्ध में लोगों को पता चला कि यूकरेन के नागरिक अपने देश से कितना प्यार करते हैं और वो अपने देश को बचाने के लिए कितनी शिदत से देश भक्ती के साथ लड़ रहे हैं दुनिया को पता चला इसी तरह रश्या के लोग भी इस युद्ध में अपने देश के साथ खड़े हुए हैं और वहाँ पर भी तमाम प्रतिबंदों के बावजूद किसी ने भी अपने देश की सेना या अपने राश्पती व्लादिमेर पोतेन के खिलाफ कुछ कहा नहीं है हाला कि कुछ छोटे छोटे ग्रूपस ऐसे हैं जिन्होंने विरोध प्रदर्शन किया है लेकिन तब भी वहाँ के पार्लेमेंट में भी और वैसे भी लोगों ने यही दिखाया भी तक यानि रश्या के लोग भी अपनी पूरी तरह अपनी सरकार और अपनी सेना के साथ खड़े हुए हैं मुठी बर लोगों को अगर हम छोड़ दें तो इसी तरह इस युद में यूरोप में पोलेंड जैसे देशे कोई लोगों का चरितर भी पता चला जिस सरा से पोलेंड के लोगों ने दिल खोल कर यूकरेंड से आने वाले शरनार्थियों की मदद की है उन्हें अपने घरों में रहने की जगा दी है उससे पता चलता है कि पोलेंड के लोग कितने दयालू हैं और कितने बड़े दिल वाले हैं इन देशों के बाद इस युद्ध ने भारत के युवाओं के असली चरित्र के बारे में भी पूरी दुनिया को बता दिया है भारत के 18,000 युवा चात्र युक्रेन में रहते थे और उन में से लगबग 96 पृतिशत चात्रों को भारत सरकार अब सुरक्षित रूप से वापस देश ला चुकी है इस संकट के दौरान हमारे देश के युवाओं ने जो पहली बात दुनिया को बताई वो ये कि वो जल्द से जल्द वहाँ से भाग कर भारत आना चाहते थे और दूसरी चीज उन्होंने ये बताई कि उनमें यूकरेन में रहने वाले बाकी देशों के चात्रों के मकाबले शायद सबसे कम धहरे था लेकिन सबसे ज़्यादा शोर भी हमारे देश के चात्रों ने ही मचाया सबसे ज़्यादा वीडियोज भी हमारे देश के चात्रों ने ही बनाए सबसे ज़्यादा अपील हमारे देश के चात्रों ने ही की ये कहते हुए कि हमें जल्दी से जल्दी बस किसी तरह से निकाल लीजिए आपको इतने सारे वीडियोज किसी दूसरे देश के चात्रों ने बना कर आपको नहीं मिलेंगे जितने हमारे देश के चात्रों ने बनाए हैं पूरी दुनिया में चाहे आप कोई भी भाषा बोलते हूं एक शब्द होता है जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ठैंक्यू हिंदी में कहते हैं धन्यवाद उर्दू में कहते हैं शुक्रिया दुनिया में आप चाहे किसी भी देश के हों किसी भी धर्म के हों किसी भी प्रजाती के हों लोग छोटी छोटी बात पर भी थैंक्यू कहना नहीं भूलते हैं यहां तक कि अगर आप सड़क पर किसी से रास्ता भी पूछते हैं तो उसे भी धन्यवाद जरूर कहते हैं थैंक्यू जरूर कहते हैं लेकिन इस बार यूकरेन से आए बहुत सारे भारतिय चात्रों के अभ अपने देश के लोगों से मिल रही इस मदद को शायद अपना हक समझ बैठे हैं और कोई भी मदद जब आप हक की तरह सुईकार करते हैं तो उसमें से खुशी और कृतगयता चली जाती है सिर्फ शिकायत बचती है और हमारे देश के बहुत सारे चात्र जब अपनी मातर भ जब भुश था और अपने देश के प्रथी शायद एक हीन-भावना थी हम ऐसा नहीं कह रहे हैं कि हमारे देश के सभी चातिरों ने ऐसा किया बिलकुल नहीं सभी चात्रों ने नहीं किया लेकिन कुh ऐसे चात्र जरूर थे जो खुद को भारती होने पर शायद गौरवा बाहर निकाला है वो भारत का गुंगान कर रहे हैं उनके परिवार वाले भारत को धन्यवाद दे रहे हैं लेकिन हमारे अपने छात्र शायद यह भूल गए बारा सरकार ने इन छात्रों की वापसी के लिए अपने चार सीनियर मंत्रियों को यूक्रेन के पड़ोसी देशों म हाथ जोड़ कर इनका स्वागत करने के लिए प्लेन के बाहर खड़े हुए थे इन्हें वेलकम बैक कह रहे थे तो इन छात्रों ने उनकी तरफ देखा तक नहीं और उनके नमस्ते का जवाब तक देना उचित नहीं समझा इस युवा पीडी को देखकर आज मन में ये विचार जरूर आता है कि अगर कभी भारत पर यूकरेन जैसी आफ़त आ गई तो हमारे देश के युवा और हमारे देश के लोग उस दिन कैसा वेवार करेंगे एक बार पहले आप इन तस्वीरों को देख लीजिए जब हमारे चातर आए और हमारे देश के मंत्री उनका स्वागत करने के लिए बाहर खड़े हुए थे और हमारे जो ये चातर हैं सब की बात नहीं कर रहा लेकिन कुछ चातर ऐसे हैं जिनके चेहरे पर आप देखिया आपको क्या दिखता है आप लोग का साहथ जो करके जो मेनद करके आप लोग इदर आए आप सब लोगों को मैं पिर एक बात 12 सरकार के और से सारी भारत के जनता के और से मैं स्वागत करता हूँ जर सब्सक्ताव का यावन पर सब्सक्राइब झाल, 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 झाल झाल, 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 झा जो चात्र हैं ये छोटे बच्चे नहीं हैं, स्कूल के बच्चे नहीं हैं, ये युनिवस्टीज के चात्र हैं, डॉक्टर बनने के लिए वहाँ पर गए हैं, इंजिनिर बनने के लिए वहाँ पर गए हैं, उच्च स्तर की पढ़ाई करने के लिए वहाँ पर गए हैं, इन तस्वीरों को हमारे देश के विपक्षी नेता इस्तिमाल कर रहे हैं, हमारे देश की सरकार का मजाक उड़ाने के कह रहे हैं कि देखिए हमारे देश के मंतरी वहाँ पर गए और किसी ने देखा तक नहीं आप जानते हैं हमारे देश में ये भी राजनिती करने का एक तरीका है कि अपने देश का मजाक उड़ाईए अपनी सरकार का मजाक उड़ाईए और लोगों को ये बताईए, पूरी दुनिया को ये बताईए कि हमारे चातर कैसे है तो मैं ये कहूंगा कि इन तस्वीरों का एक तरीके से दुरूपयोग हो रहा है और हमारे देश के जो विपक्ष के लोग हैं हमारे देश के कुछ जो लिबरल्स हैं जिने लोगतंतर खत्रे में नजार आता है जो राजनीती से प्रेरित लोग हैं मीडिया में भी ऐसे लोग हैं वो सब इन तस्वीरों को सोशल मीडिया पर डाल कर मजाक उड़ा रहे हैं उन्हें आज ऐसा लगता है कि किसी एक नेता का मजाक उड़ा रहे हैं उन्हें लगता है वो मूदी का मजाक उड़ा रहे हैं लेकिन असल में वो भारत का मजाक उड़ा रहे हैं पूरी दुनिया में इन तस्वीरों को देखकर आज आपको ऐसा लग रहा होगा कि इन चात्रों को इस बात की बिलकुल भी खुशी नहीं है कि बारा सरकार उन्हें युकरेन के युद्ध खेतर से सुरक्षित बाहर निकाल कर लाई है बलकि इन चात्रों के वैवार को देखकर ऐसा लगता है जैसे ये देश के लिए शायद कोई बहुत बड़ा काम करने के लिए युकरेन गए थे इन चात्रों को शायद हमीने वहाँ पर भेजा था देश का नाम रोशन करने के लिए और ऐसा करके इन चात्रों ने बहुत बड़ा त्याग किया है भारत के लोगों पर बहुत बड़ा एहसान किया है और इन चात्रों में नाराजगी इस बात की है कि वो तो यूकरेन में भारत का नाम रोशन करने के लिए गए थे लेकिन जब संकट की घड़ी आई तो सरकार न लगा कर वहाँ पर गए थे और इसमें कोई बुराई नहीं है हम यह नहीं कहरें कि नहीं करना चाहिए था इस देश के हर नागरिक को यह पूरा अधिकार है कि वो यह बात तै करें कि उसे दुनिया के किस हिस्से में जाकर अपना भविश्य उजवल दिखता है और उसे अपने देश से कोई अच्छी ऑपर्चुनिटी दूसरे देशों में मिल सकती है तो इन चात्रों को वहाँ जरूर जाना चाहिए लेकिन एक बार सोचकर देखिए जो लोग अपने संसाधनों से अपनी मर्जी से अपने पैसे से अपना जीवन अच्छा का बनाने के लिए देश छोड़कर बाहर गए अगर वो युद्ध होने पर वाँ फस जाते हैं और ऐसा सोचते हैं कि उन्हें देश वापस लाना अब भारत के लोगों की और भारत की सरकार की पूरी जिम्मेदारी है तो ये उनका हक है ये सही नहीं हो सकता मानवीय आधार पर इन चात्रों की वापसी के लिए भारत सरकार जो भी कर सकती थी उसने किया मानवीय आधार पर क्योंकि ये भारत के नागरिक हैं हर सरकार की ये ड्यूटी भी होनी चाहिए लेकिन इन चात्रों दोरा इस मदद को अपना हक मान लेना और सरकार के प्रती और अपने देश के प्रती हीन भावना रखना, क्या इसे सही कह सकते हैं, आज ये बात हम आप सब के बीच लेकर आए हैं, ये बात ऐसी है, ये शब्द जो है कड़वे हैं, और कड़वे बाते हैं, कड़वे शब्द हमारे देश में लोगों को पसंद नहीं आते हैं, हो सकता इनों ने करवाई अपने संसाधन, अपनी मर्जी की एरलाइन, अपनी मर्जी का टाइम चुना, अपनी मर्जी की युनिवस्टी चुनी, जैसे अपने खर्चे पर गए थे, वैसे ही अपने खर्च पर वापस भी आ सकते थे और आ जाते, और दूसरा रास्ता ये था, कि अग बागना नहीं बलकि मानवता की सेवा करना तो वहां रुख सकते थे यूक्रेन के लोगों के साथ बैठ कर उनके साथ मिलकर लड़ाई लड़ सकते थे लेकिन हमारे देश के तमाम चात्र सिर्व वहां से भाग कर वापस आना चाहते थे क्योंकि आज यूक्रेन के पुरुष जो पुरुष नागरिक हैं वो युद्ध क्षेत्र को छोड़ कर भाग नहीं रहे यूक्रेन के तमाम जो युवा हैं और जो पुरुष नागरिक हैं वो तमाम लोग वहीं पर बने हुए हैं और अपने देश के लिए लड़ रहे हैं और पूरी दुनिया को ये बता रहे ह कि एक सच्चा नागरिक अपने देश की रक्षा के लिए टेक्स भी देता है और अपनी जान भी खुशी खुशी दे सकता है सोचिए यूकरेन के नागरिकों ने एक बार भी अपनी सरकार को ये शिकायत नहीं की कि उन्हें इस युद्ध की आग में सरकार ने बेवज़ा जोग दिया बलकि वो अपनी सुच्चा से इस लड़ाई में भाग ले रहे हैं उन्हें सुविधाएं समय पर नहीं मिली उन्हें एक बड़े से हौल में एक साथ सब को सोने के लिए कह दिया गया वहाँ पर विवस्थाएं ठीक नहीं थी शायद उन्हें वहाँ भी सुविधाओं की उम्मीद थी आज शिकायत करने वाले इन छात्रों को समझना होगा कि वो युद्ध ख्षेतर में फसे हुए थे वो किसी सड़क दुरघटना का शिकार नहीं हुए थे कि बारा सरकार बड़ी आसानी से उन्हें रेस्क्यू करके वापस ले आती अमेरिका और चीन जैसे बड़े बड़े देशों ने अपने नागरिकों को सीधे मदद पहुँचाने से इंकार कर दिया था और क्या दिया था कि आप अपने हिसाब से अपना इंतजाम खुद कर लीजिए लेकिन भारा सरकार ने इस चुनोती को सुईकार किया और वो अपने चात्रों को देश लेकर आई पूरे दुनिया की अकेली ऐसी सरकार है लेकिन इन चात्रों के अबद्र वेवार करके इन चात्रों ने अपना असली चरित्र पूरी दुनिया को आज बता दिया है लोग जब घर जाएं तो कम से कम इस चीज को याद रखे हैं कि यहां पर हमारी जो अमबेजर हैं उनों ने बहुत महनत की आपके लिए पूरे स्टाफ ने बहुत महनत की बहुत महनत की आप लोग छोड़ दीजए युक्रेन अस सून अस पॉसिबिल इंडियन एंबसी ने कोई एडवाइजरी हमारे लिए नहीं दे थी कीफ के लिए दी थी कीफ स्टुडेंट्स के लिए अगर उस समय हर में एडवाइजरी मिल जाती तो आज इतने वच्छे जो फसे थे वह आज फसे ना होते हम लोग जाता तर निकल चुके होते हैं इंडियन एंबसी में जाने के बाद उन्होंने हमें दो दिन का वाँ स्टेय दिया लेकिन कोई इतनी हेल्प नहीं क्योंकि फूड नहीं था खाने को उनके पास वाटर नहीं था वाश्रूंग फेसिलिटी कुछ भी नहीं सब अपने आप करने पड़ रहा है बसेज और जो अब लास्ट तीन चार बसेज निकले है वो सीनियर्स के थूर और जो महां हमारे देख करते हैं हमारे हेडर जो पोस्टेज और कोई नहीं करवाई हैं उदर और कोई हेल्प नहीं है कम से कम हजार बच्चे एक शेल्टर में ओपर दिया गए जो बात्रूं साफ करेगा उसको पहले लेके जाएंगे सीरियस्कि हम इतना स्टरगल कर गए और बात्रूं साफ करेंगे और बात्रूं साफ करेंगे कि अधिकारी को मंतरी इतने सारे गए किसी को नहीं का बहाँ पर हम इसलिए नहीं निकलना था हमारी जो गवर्मेंट है उसने उकरेंड से बाहर सपोर्ट की उकरेंड के अंदर क्यों नहीं सपोर्ट कर रही है हमें हमारी गोवर्मेंट लाइक अभी भी हमारी खारगीव सिटी में काफी बच्चे फसे हों इस्टा के अलरडी और आप जानते होंगे कितनी आप देखो यह बात आप समझो कि यूक्रेन का एर स्पेस बंद हो चुका है और एक देश में वार चल रहा है उस वार के क्षेतर में किसी भ को जाने की इजाज़त नहीं मिलती आपको आपको यह देखना चाहिए कि आप तैंक यू जो हमारे पास है सबसे पहले हमें वह आप्शन्स तलाशने चाहिए कि अब हम क्या क्या कर सकते हैं तो हमने जो किया तो मुझे लगता है बहुत किया आप आप लोग खुदी उसके कैसे पहुंच सकते हैं आप मैंसे किसी के पास आइडिया है किस से कहके यूपर यह क्या गारेंटी है कि यूपरियन का प्रेजिडेंट या यूपरियन की सरकार यह सा करेगी कैसे करेगी बताईए वो एक दूसरा देश है वो कर भी सकता और मना भी कर सकता है आप अपने दोस्तों को आज अगर वो पुछे कि आप बता दो कि मैं रुकूं या आ जाओं आप क्या बताओगे उसको और अगर वो आपने कहा कि रुक जाओ और तब मारा गया तो क्या कर संब्सक्राइब लुगे इस अवर होगा एक तो मैं भी ऐसे बहुत सारे चात्रों को बॉर्डर पर पोलेंड और युक्रेन के बॉर्डर पर मिला बसों में मिला एक बात फिर से इस पर्ष्ट करना चाहता ह। सारे चात्रे से नहीं हैं बहुत चात्र अच्छे हैं अपने उनके देश ने उन्हें बचाने के लिए जितनी कोशिश हैं की उसका संमान करते हैं। हम सबकी बात यहां पर नहीं कर रहें। इसलिए उन छात्रों को बुरा मानने की कोई आवश्यक्ता नहीं हैं। उनके पर्यवारों को जो कि अपने देश को लेकर सही भावना रखते हैं. यहां हम बात कर रहे हैं उन चातरों की जो की नाराज हैं, जो ग spoil में हैं. जो देश के मीडिया से दुनिया भर के मीडिया से वीडियो बना बना कर ये कह रहे हैं कि हमारे देश ने हमारे लिए कुछ नहीं किया बावजूद इसके कि भारत जितने जो कोशिश भारत ने की है वो किसी दूसरे देश नहीं किया आप खुद सोचिए आपको दूसरे देशों के बच्चों के कितने वीडियोज अभी तक देखने को मिले हैं। हमारे यहां से सेकड़ों हजारों वीडियोज लोगों ने बना बना के डाल दिये। और पूरी दुनिया में यह बताने की कुशिश की कि हमारी कोई मदद नहीं हो रही है। जबकि यह एक युद्धिक्षेत्र है। युद्धिक्षेत्र में भी आपने देखा होगा बहुत सारे चात्र ऐसे हैं जो यह कह रहे हैं कि हम अपना टॉयलेट साफ नहीं करेंगे, वहां पानी की सुविधा नहीं है, वहां रहने की सुविधा नहीं है। ऐसी जगों पर भी उन्हें सुविधा की मांग करनी हैं। ऐसी जगों पर जान बच जाए ये एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन एक और कड़ी सचाई है कि हमारे देश का एक खास वर्ग, हमारे देश के कुछ विपक्षी नेता, हमारे देश के कुछ लिबरल्स, मीडिया के भी कुछ लोग, अब ये कह रहे हैं कि भारत सरकार ये सब कुछ अपनी पब्लिसिटी के लिए कर रही है। ये मंत्रियों को वहाँ पर भेजना, उसके बाद उन मंत्रियों को हवाई एड़े पर भेजना, बच्चों का स्वागत करना, ये सब एक पब्लिसिटी स्टंट है। विश्वास भरने के लिए है, ताकि अगली बार जब दोबारा भगवान ना करे कोई ऐसी मुसीबत में फसे, तो उसे हमेशा ये बात याद रहे, कि उनका देश और उनकी सरकार चाहे, वो दुनिया में किसी भी कोने में फसे हों, उन्हें जिन्दा निकालने के लिए, वह आज इन छातरों को भी, ये समझना होगा कि भारा सरकार के जो मंत्री हैं, ये उनके सेवक जरूर हैं, लेकिन उनके नौकर नहीं हैं, सेवक और नौकर में एक बड़ा अंतर होता है, हमारे देश के प्रधान मंत्री भी कहते हैं, अपने आपको की वो प्रधान सेवक हैं, तो प्रधान सेवक हैं, वो सेवा कर रहे हैं, लेकिन सेवक को नौकर नहीं समझना चाहिए, और आज हो सकता है, इन छातरों ने सेवक और नौकर के इस अंतर को ठीक से समझा नहीं, सच हमेशा कड़वा होता है, इसलिए हो सकता है कि आज आज आपको इस सारी बातें अच् ज्यादा है, जो अपने पैट डॉग्स और अपने कैट्स को भारत लाना चाते थे और लाए भी हैं, पहले इन छातरों को इवेक्वेशन में अपने साथ अपने पैट्स को लाने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन भारत सरकार ने तमाम कोशिशें करके उन्हें इसकी भी अ पावजूद ही अपने देश को हीन भावना से दिख रहे हैं और सरकार के प्रती धन्यवाद का कोई भाव इनके चेहरे पर दिखाई नहीं दे रहा है। अपना असली चरित्र दुनिया को दिखाया, ठीक वैसा ही वर्ष 1999 में भी हो चुका है। उस समय आतंकवादियों ने इंडियन एरलाइन्स की फ्लाइट IC814 को काठमांडू और दिल्ली के बीच हाईजेक कर लिया था। और 189 यात्रियों और क्रू मेंबर्स की रहाई के ब जनता के दबाव, उनके गुस्से और उनके आक्रोश के सामने भारत की सरकार को जुकना पड़ा था। यानि उस समय किसी को राश्ट की परवा नहीं थी। सब को इस विमान में फसे अपने परिवार के लोगों की फिक्र थी। विमान में फसे लोगों की जान बचाने के लिए सरकार हर संभव कुशिश कर रही थी, बाचीत कर रही थी आतंकवादियों से, नेगोशेट कर रही थी। आतंकवादी कह रही थे कि हमारे जो साथी आतंकवादी भारत की जेलों में बंद हैं उन्हें पहले छोड़ो और हम समय पैसा भी चाहिए, लेकिन इससे पहले कि सरकार उनसे ठीक से नेगोशेट करती, भारत की जनता का दवाव इतना ज्यादा बढ़ गया और देश में महावल ऐसा बना दिया गया कि राश्ट कमजोर पढ़ने लगा, उस समय बंदगों के परिवार बेचैन हो गए और वो सरकार पर तरह तरह के आरोप लगाने लगी, और कुछ बंदगों के रिष्टेदारों ने प्रधान मंतरी आवास के बाहर धरना देना शुरू कर दिया, विरोध प्रदर्शन देने करने शुरू कर दिया, और सबकी एक ही शिकायत थी, कि सरकार बंदगों पर फैसला नहीं ले रही, सरकार इन्हें छोडाना नहीं चाहते, और सरकार विलंब कर रही है, जिससे भारत के नागरिकों की जान खत्रे में है, और हमारे देश के विपक्षी नेताओं ने भी इन परिवारों को खूब चढ़ाया, इन्हें खूब उत्तेजित किया, और कहा कि नहीं आप उस समय भारत के मीडिया ने भी इन परिवारों के आसूं का लाइव टेलिकास्ट करके पूरे देश में एक ऐसा महौल बना दिया, जिससे ये छवी बनी कि भारत के लोग आतंकवादियों के सामने सरेंडर करना चाहते हैं, और भारत का कोई भी परिवार अब अपनी करबानी देने के लिए तयार नहीं है, इस माहौल को बनाने में उस समय के मीडिया का एक बहुत बड़ा रूल था, और आज बहुत इमानदारी से हमें इस सुईकार करने में कश्ट तो हो रहा है, लेकिन ये बात सच है, और हमें इस बात का खेद है कि उस समय ऐसी खबरों क का प्रसारण Zee News पर भी हुआ था, जब हमने भी ये कहा था कि देश के लोग क्या चाहते हैं, और देश के लोगों की मर्जी के सामने सरकार को जुकना पड़ा, और सरकार ने भी सोचा कि जब देश के लोग ही नहीं चाहते कि हम आतंकवादियों से लड़ें, और देश के अपनी कुर्बानी नहीं देना चाहते, तो फिर सरकार भी क्या करें, देश के लोग तब ये चाहते थे कि सेना के लोग कुर्बानी देते रहें, लेकिन कोई सिवेलियन अपनी कुर्बानी नहीं देगा, आज हम आपसे कहना चाहते हैं कि उस समय हमसे ये त्रुटी हुई यह हमसे भी गलती हुई थी उस समय हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था और हम भी इन परिवारों को आशूं के सामने बड़े मुद्धों को समझ नहीं पाए और आज हम सस्ती लोग प्रेता और टी आरपी के लिए वो काम नहीं करना चाहते जो 1999 में किया था आज आपको दो बात हैं समझनी है पहली बात इन चात्रों की नाराजगी इनके अपने फाइदे के लिए है राश हित के लिए नहीं और दूसरी बात ये चात्र ऐसा करके भारत की ही छवी को नुकसान पहुचा रहे है और इस समय आप ये भी देखिए जरा कलपना करके देखिए कि यूकरेन मे जैसे ही लड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे जैसे कि यूकरेन के लोग लड़ रहे हैं या फिर वो ये कहेंगे कि लड़ने का काम और कुर्बानी देने का काम तो सेना का है हम तो टेक्सपेर हैं हम अपने घर पर रहेंगे और एक बहुत बड़ा वर्ग तो ऐसा होगा जो अपने ही सरकार के आलोचना करने लगेगा और कहेगा कि सरकार की गलती के वज़े से आज हमें युद्ध की स्तिती देखनी पड़ रही है और ऐसा भी वर्ग होगा हमारे देश का जो विरोधी देश, विरोधी सेना या दुश्मन देश के साथ मिल जाएगा और उनकी ता काम करने वाले भी बहुत सारे भारती नागरिकों को वहां से इवेक्यूट किया गया है और एक बड़ी खबर जो अब तक मैंने आपको नहीं बताई और ये खबर आज आपको इसलिए बता रहे हैं कि अब तक हमारे चात्रों को वहां से इवेक्यूट किया जा रहा था और इस खबर का बुरा प्रभाव वहां पर फसे हुए भारतियों पर पढ़ सकता था लेकिन आज आपको कुछ सच्चाई जाननी चाहिए और वो खबर ये है कि ऐसे भारतियों की संक्या हजारों में है कि भारतिय दूतावास ने जब इन लोगों से संपर्क किया और इनने बताया कि सरकार ने उनके लिए विशेश विमान की विवस्था किये उन्हें ले जाने के लिए विमान में सीटें खाली हैं जगा रखी गई है तब ये लोग जहां पर रुके हुए थे वहां से भी गायब हो गए और भारते दूतावास को भी कोई जानकारी दी नहीं और ऐसा इन लोगों ने इसलिए किया क्योंकि इन भारतियों को भारत आना ही नहीं है इने ऐसा लग रहा है कि यद्ध उनके लिए एक तरीके से योरोप का पासपोर्ट बन सकता है योरोप में इनकी एंट्री हो सकती है इस युद्ध के बहाने और वो एक शरनार्थी का दरजा हसिल करके योरोप के देशों में जाकर बस सकते हैं लेकिन अब वो भारत नहीं आना चाहते वो वहीं पर रुखना चाहते हैं और वो ये सोच रहे हैं कि उन्हें शरनार्थी के तोर पर वहीं पर या तो लीगली या इलीगल तरीके से वहीं पर उन्हें एंट्री मिल जाए असल में भारत से जो लोग यूकरेन, रश्या और बेलारूस जैसे देशों में पढ़ने के लिए और काम करने के लिए जाते हैं उन्हें सिर्फ इन्हीं देशों का वीज़ा मिलता है और यूरोप के देशों में जाने के लिए इन्हें अलग से वीज़ा लेना पड़ता है ज लेकिन इस संकट के बाद जो भारती है शरनार्थी बनकर पोलेंड और दूसरे पड़ोसी देशों में पहुँच गए उन्हें अब ऐसा लग रहा है कि अब वो किसी तरह योरोप में तो दाखिल हो ही चुके हैं और अगर उन्हें शरनार्थी का दरजा मिल गया तो वो अपन इसके पीछे पूरा बिजनस मॉडल है आपने देखा होगा यूकरेन से आए बहुत सारे चात्र ऐसे हैं जो अंग्रेजी भाषा भी ठीक से बोल नहीं पाते इसके अलावा इनमें कई चात्र ऐसे विशों की वहां पर पढ़ाई कर रहे थे जिन विशों का कोई जादा महत नहीं है उन विशों को पढ़ाई करने के बाद उनकी कहीं नौकरी नहीं लगेगी ना यूकरेन में लगेगी ना भारत में लगेगी ये बात तैय पकी बात है असल में ये चात्र भारत की ही कुछ एजिनसी की मदद से यूकरेन जैसे देशों में स्टडी वीजा लेकर चल और जो भी कोर्स करने ये गए हैं, वो मकसद नहीं है, असल में आज हमने इसके उपर काफी रिसर्च भी की है, और जो हमें पता चला वो सुनिये, पूरी दुनिया में किवल पांच देश ऐसे हैं, जहां मेडिकल की पढ़ाई करने वाले चात्रों को, भारत में आकर कोई टे पढ़ाई करके आते हैं, वो भारत में बिना किसी परिक्षा के काम शुरू कर सकते हैं, जबकि यूकरेन जैसे देशों से मेडिकल की पढ़ाई करके आने वाले चात्रों को, फोरण मेडिकल ग्रेजुएट्स एग्जैमिनेशन देना पड़ता है, ये एक परिक्षा होती ह और इस परिक्षा में यूकरेन से मेडिकल की पढ़ाई करने करके आने वाले ज्यादातर चात्र फेल हो जाते हैं, इस परिक्षा को पास ही नहीं कर पाते हैं, और ऐसे चात्रों की संक्या सैकडों में नहीं, हजारों में होती हैं, तो एक बड़ी बात ये हैं, उधारन के नेगर योक्रेण से 100 चात्र मेडिकल की पढ़ाई पूरि करके भारत लोटते हैं to उन मेंसे केवल 16 चात्र ही इस परीक्षा को पास कर पाते हैं। बातर यूक्रेन में रहकर ही वहाँ कोई दूसरे छोटे मोटे काम करना शुदू कर देते हैं और वहीं रुक कर ये योरोप जाने का सपना देखते हैं और जब ऐसा कोई संकट होता है तो योरोप में शरनार्थी का दरजा हासिल करने की कोशिश भी करते हैं जैसा कि इस समय बहुत सारे भारती कर रहे हैं हाला कि योरोपी यूनिन की नीती भारत को लेकर बिलकुल अलग है यू का कहना है कि भारत पर कोई हमला नहीं हुआ है ये हमला यूक्रेन पर हुआ है और शरनार्थियों का जो दरजा है वो यूक्रेन के लोगों को दिया जाएगा वहां के नागरिकों को दिया जाएगा भारत के नागरिकों को नहीं क्योंकि भारत पर हमला नहीं हुआ है इसलिए जो लोग यूक्रेन में रहते हैं भारतिये उन्हें वापस अपने देश चले जाना चाहिए लेकिन ये लोग अब भी वहां रुक कर यूरोप का नागरिक बनने का अबस्टो दोलोग इलीडनाओ